हेलो फ्रेंड, आज मैं लाई हूँ बच्चों का सबसे फेवरेट white sauce pasta, जो कि रेस्टोरेंट वगैरह में बच्चे जाते हैं तो हमेशा ऑर्डर करके खाते ही खाते हैं। तो ये व्हाइट सॉस पास्ता घर में आप बड़े ही आसानी से बना लेंगे और इसे बनाना जितना ज़्यादा आसान है उतना ही खाने में भी टेस्टी बनता है। तो फ्रेंड्स, घर में व्हाइट सॉस पास्ता कैसे बनाएँ बिल्कुल आसान तरीके से आज मैं आपको बताऊंगी। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तब भी बड़ी आसानी से ये tasty tasty white sauce pasta बना लेंगे। तो चलिए दोस्तों, बनाना शुरू करते हैं। व्हाइट सॉस पास्ता बनाने के लिए मैंने ये वाले पास्ता लिए जिन्हें हम पेनी पास्ता बोलते हैं। आप इसकी जगह कोई भी शेप के पास्ता ले सकते हैं। कढ़ाई में मैंने तीन बड़े गिलास पानी को गर्म होने के लिए रख दिया था। उसमें हम डाल देंगे एक बाउल पेनी पास्ता। तो पानी गर्म होने के बाद ही आपको पास्ता को बॉईल होने के लिए रखना है और बिल्कुल आधी छोटी चम्मच रिफाइंड ऑयल की हम इसमें डाल देंगे ताकि पास्ता आपस में चिपके नहीं। बहुत ज़्यादा ऑयल आपको यहाँ पे नहीं डालना है फ्रेंड्स, नहीं तो बहुत ज़्यादा जब आप सॉसेस वगैरह बनाते हो तो ये ऑयली टाइप के बनते हैं। तो आप बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डाल के पास्ता आपको यहाँ पे बॉईल करना है। और इन पास्ता को हमें लगभग पकते हुए 10 से 15 मिनट हो गया। पास्ता को मैं चेक करती हूँ, इस तरह से चक्कू से कट करके देखेंगे तो आसानी से कट रहे हैं, यानी कि इस इतना ही कुक हमें करना है 80% के करीब। बहुत ज़्यादा पास्ता को आपको कुक नहीं करना है। तो ये पास्ता बनके बिल्कुल तैयार है, एकदम अच्छे से उबल गए हैं। अब ये देखिए अच्छे से अंदर से भी पूरे उबल गए। अब चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। इसको एक छलनी में छान लेंगे। गैस पे उसी कढ़ाई को मैंने साफ करके रख दिया। पास्ता को एक छलनी में छान के अलग रख दिया है। अब हम यहाँ पे तैयार करेंगे पास्ता के लिए वेजी। तो सबसे पहले हम डालेंगे एक चम्मच बटर और थोड़ा सा आधी छोटी चम्मच के करीब डाल देंगे रिफाइंड ऑयल, ताकि बटर एकदम से जले ना। अब फ्रेंड्स, बटर मेल्ट होने के बाद में यहाँ पे मैं कुछ वेजी डालूंगी। तो आप अपने पसंद से जो भी वेजिटेबल आपको पसंद है वो ऐड कर सकते हैं। वैसे तो व्हाइट सॉस पास्ता में बहुत ज़्यादा वेजिटेबल डालने की ज़रूरत नहीं है। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक छोटे साइज़ का प्याज, जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में चॉप कर लिया है। एक छोटी शिमला मिर्ची जिसे भी हमने टुकड़ों में चॉप कर लिया है। अब आप यहाँ पे स्वीट कॉर्न भी डाल सकते हैं। स्वीट कॉर्न से व्हाइट सॉस पास्ता में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो हमने दो बड़े चम्मच स्वीट कॉर्न को पानी में उबाल के ले लिया है। फ्रेंड्स, आपको कच्ची स्वीट कॉर्न नहीं डालनी है, पानी में उबाल कर ही डालनी है।
अब हम इन सभी चीज़ों को लगभग अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि बटर्स का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाए। आधी छोटी चम्मच के करीब नमक डाल देंगे और इन सब्जियों को हमें बस एक से दो मिनट तक ही भूनना है। थोड़े से इसमें आप चाहें तो मसाले ऐड कर सकते हैं, उससे क्या होगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो मैं यहाँ पे डाल दूँगी आधी छोटी चम्मच के करीब मिक्स हर्ब या ऑर्गेनो और आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स। ऑर्गेनो और चिली फ्लेक्स डालने से क्या होगा, पूरी वेजी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा जब आप Pasta बनाएंगे। तो थोड़ा सा इस, इस स्टेज पे आप ऑर्गेनो और चिली फ्लेक्स और नमक ज़रूर डालें। अब ये वेजी बिल्कुल बनके तैयार है, इसे मैं एक अलग प्लेट में शिफ्ट कर लेती हूँ। फिर हम बनाते हैं व्हाइट सॉस। दोस्तों वापस से उसी कढ़ाई को हमने साफ़ करके ले लिया। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बटर। जैसा हमने वेजिटेबल्स को थोड़ा सा फ्राई किया वैसे ही अब हम व्हाइट सॉस बनाएंगे। थोड़ा सा आधी छोटी चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल भी डाल लेंगे ताकि बटर जले ना, क्योंकि हमने एक बाउल Pasta लिया है दोस्तों। तो यहाँ पे हम डालेंगे लगभग दो चम्मच के करीब मैदा, यानी कि आपने जितना मक्खन लिया, मैंने दो छोटी चम्मच मक्खन लिया है तो दो चम्मच के करीब ही आप मैदा डालिए। अगर आपको लगता है मैदा थोड़ी कम है तो आप आधी छोटी चम्मच मैदा और ऐड कर सकते हैं। और धीमी आंच पे लगातार चलाते हुए एक दो मिनट तक आपको भूनना है जब तक मैदा का कलर चेंज नहीं हो जाए। अब हम यहाँ पे एक गिलास भर के दूध लिए हैं, लेकिन मैं यहाँ पे एक बार आधा गिलास ही दूध डालूंगी, क्योंकि ये जो व्हाइट सॉस जब हम बनाते हैं तो बहुत जल्दी गाढ़ा होता है, तो आपको लगातार दूध डालने के बाद चलाना है ताकि गुठलियाँ वगैरह ना पड़े। अब इसमें आप ऐड कर दीजिए, आपको जितना सॉस चाहिए उसी के अकॉर्डिंग आप दूध डालिए, लेकिन जितना Pasta है उसके हिसाब से यहाँ पे एक गिलास दूध लग जाएगा। अब हमने जो वेजिटेबल को बटर में अच्छे से सेका था वो यहाँ पे ऐड कर देंगे। उसके बाद ही यहाँ पे थोड़ा सा आधे छोटी चम्मच के करीब ऑर्गेनो और डाल देंगे और चिली फ्लेक्स आप अपनी पसंद से डालें। मैं एक पिंच के करीब और डाल देती हूँ। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप बहुत ज़्यादा मिर्ची ना डालें। एक पिंच के करीब मैंने डाली है काली मिर्च का पाउडर। तीखा आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब देखिए सारी वेजिटेबल तो हमने पहले ही पका ली थी, अब आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। जो Pasta उबाल के रखा था वो तुरंत आप व्हाइट सॉस के अंदर डाल दीजिए। तो देखिए कितनी आसानी से और कितनी फटाफट बस सारी तैयारी आप पहले कर लीजिए। वेजिटेबल को भी अच्छे से सेक लीजिए, Pasta भी उबाल के रख लीजिए। फिर इस तरह से मैदा में व्हाइट सॉस बनने के बाद फटाफट सभी चीज़ों को डालना है और गर्मा गर्म व्हाइट सॉस पास्ता बनके तैयार हो जाता है। लास्ट में आप डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो मैंने आधी छोटी चम्मच के करीब नमक डाला, जो बचा हुआ दूध था वो भी पूरा इसमें डाल दिया, यानी कि मैंने एक गिलास पूरा दूध यहाँ पे डाला है दोस्तों।
और एक उबाल आने के बाद आप इसे बंद कर दीजिए और गर्मा गर्म व्हाइट सॉस पास्ता बनके तैयार है। तो ये देखिए फ्रेंड, white sauce pasta बन गया। अब चलिए इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड, white sauce pasta घर में बनाना बहुत आसान है। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाइए, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा। लेकिन इसमें सबसे ख़ास बात है कि जब आप इसे खाएं उसी समय तुरंत इसे बनाएं और खाएं, क्योंकि सॉस बहुत जल्दी गाढ़ा होता है। तो इसके ऊपर से थोड़ा सा आप स्प्रिंकल कर लीजिए ऑर्गेनो या मिक्स अप जो भी आपके पास है वो सीजलिंग आप इसके ऊपर से कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑर्गेनो और चिली फ्लेक्स को इसके ऊपर से स्प्रिंकल कर लेती हूँ। और गर्मा गर्म व्हाइट सॉस पास्ता जो हम सब के फेवरेट होते हैं बनके तैयार है। आप इस तरह से व्हाइट सॉस पास्ता बनाएं, खाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये white sauce pasta की recipe कैसी लगी। दोस्तों, अगर आप रेड सॉस पास्ता की recipe भी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपके लिए ज़रूर वो recipe भी लेके आऊँगी। मिलते हैं न्यू recipe के साथ। Bye bye.